हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अभी मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप personal session चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा। और हो सकता है देखिए जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको जवाब ज़रूर मिलेगा और आप अपना personal session भी बुक करा सकते हैं। और देखिए कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेंशन है, उसी पे ही आप व्हाट्सएप कॉल और मैसेज मुझे कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2022 की Love Tarot Reading. तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं जेमिनीज, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फोर ऑफ कप्स। और देखिए ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ हंड्रेड परसेंट नहीं महसूस कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आपको वो सेटिस्फेक्शन, वो जॉय नहीं दे पा रही है। कहीं चीज़ों से आप विड्रॉ करना चाह रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि जो भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं आप मन से उनमें इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, मन से किसी भी चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। और देखिए ऐसी एनर्जीज़ के लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन फोर ऑफ कप्स के नीचे अवेयरनेस का कार्ड कहता है कि आप बहुत ही यू नो संभल संभल के चलना चाह रहे हैं, या फिर किसी चीज़ को लेकर एक अवेयरनेस आ रही है। पीछे कोई गलती आपसे हुई या आपके Partner से हुई, उसी गलती को आप सुधारना चाह रहे हैं। और देखिए ये गलती सबके लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ जेमिनीज़ के लिए हो सकता है कि आपने बहुत अपनी फीलिंग्स अपने Partner के साथ शेयर करी, या फिर आपने इतनी उनको प्रायोरिटी दी कि अब आपको लग रहा है कि भाई आपकी रिस्पेक्ट उतनी नहीं रही। और देखिए ज़रूरी नहीं है कि आपके Partner की तरफ से ऐसा कुछ हुआ हो, खुद से भी हमें ऐसी फीलिंग होनी शुरू हो जाती है। कुछ के लिए हो सकता है कि आपने उतना नहीं एक्सप्रेस किया, कुछ के लिए हो सकता है कि आपने अपने Partner को कुछ गलत कह दिया, या फिर यू नो आपने कुछ गलत बिहेव किया, या आपके Partner की ऐसी एनर्जीज रहीं। तो देखिए नटशेल में कोई गलती आपसे या आपके Partner से हुई, आप उस पर फोकस कर रहे हैं और उसी को ही फिर से मैं कहूँगी इम्प्रूव करना चाह रहे हैं। और इसीलिए देखिए यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि आप हर चीज़ को लेके काफ़ी क्रिटिकल, काफ़ी जजमेंटल हो रहे हैं। आप लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से चलते हुए दिख रहे हैं, आप अपफ्रंट हो रहे हैं, आपका कम्युनिकेशन बहुत ब्लंट, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहा है। एक डिटैचमेंट आप लाना चाह रहे हैं या फिर ला रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि कहीं इमोशंस, फीलिंग्स मिड मे में या मिड मे के बाद से मिसिंग रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए सरफेस लेवल पे आप बहुत ही कॉन्फिडेंटली हर चीज़ को डील कर रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए द वे फेयरर का कार्ड कहता है कि आप लॉस्ट फील कर रहे हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप कहाँ हैं, आप क्या कर रहे हैं। और कहीं फिर से मैं कहूँगी कि एक अकेलापन इसी वजह से या तो आप चाह रहे हैं या फिर आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए एंड में के लिए यहाँ पे wheel of fortune reverse and intimacy के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत स्पीड से आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए ये आगे बढ़ना भी सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने Partner के साथ you know next level पे इस Relationship को लेकर जाना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship को छोड़ के आप अपनी पर्सनल ग्रोथ, अपनी पर्सनल you know life पे फोकस करना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ट्रैवल करना है, उससे रिलेटेड इश्यूज हो रहे हैं। तो फिर से देखिए एक मूवमेंट, एक शिफ्ट बहुत स्पीड से आप चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं कर पा रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। और इंटीमेसी का कार्ड कहता है कि आप थोड़ा सा पॉज करके चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं। तो देखिए फिर से ये दोनों कार्ड्स कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं। कहीं व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड जल्दबाजी करने की बात करता है, इम्पल्सिव होने की बात करता है, और ये कार्ड रिवर्स है। तो देखिए ऐसा आप करना चाह रहे हैं लेकिन अपने आप को रोक रहे हैं। और इंटीमेसी का कार्ड भी कहीं इन्हीं एनर्जीज को और ज़्यादा कंफर्म करता है। आप थोड़ा स्लोली स्लोली you know बहुत ही श्योरिटी के साथ, बहुत ही सिक्योरिटी अपने लिए रखते हुए, इस Relationship के लिए रखते हुए ही आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं। और अब देखते हैं जेमिनीज के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है सेवन ऑफ कप्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि पीछे हो सकता है आपके Partner की बहुत डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज थी, जहाँ पे बहुत कुछ उनके माइंड में चल रहा था, बहुत सारी चीज़ों पे फोकस कर रहे थे, और इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी इस Relationship पे उतना फोकस नहीं कर पा रहे थे। कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है कि उनके Partner के पास और ऑप्शंस थे, और चॉइसेस थी, और लोग थे, और देखिए थोड़ा-थोड़ा ये सब के लिए डिफर करेगा। लेकिन कहीं देखिए सेवन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आपके Partner सोच बहुत ज़्यादा रहे थे, उनकी तरफ से उतने कॉन्क्रीट, उतने रियलिस्टिक यू नो मेजर्स इस Relationship को लेकर नहीं रह रहे थे, या फिर देखिए वो बहुत डिस्ट्रैक्टेड थे और कहीं मई स्टार्टिंग में या मई मंथ में सभी डिस्ट्रैक्शंस को हटा के वो इस Relationship पे फोकस करना चाह रहे हैं, वो आप पे फोकस करना चाह रहे हैं। और देखिए कहीं अगर उनको कोई डिसीजन लेना था, चॉइस लेनी थी जो नहीं ले पा रहे थे, तो वो डिसीजन, वो चॉइस भी अगेन वो लेना चाह रहे हैं या ले रहे हैं। और देखिए सेक्स का कार्ड कहीं अल्टीमेट यूनियन की बात करता है जो कि आपके Partner आपके साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। देखिए सेक्स हमेशा ही फिज़िकल इंटीमेसी या फिर फिज़िकल कनेक्ट नहीं मीन करता है। सेक्स का मतलब होता है अल्टीमेट एक यूनियन, और फिर से मैं कहूँगी कि ऐसा ही आपके Partner भी चाहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी कहीं अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को भी यू नो पीछे रखते हुए कहीं आपको या तो किसी चीज़ के लिए कन्विंस कर रहे हैं या फिर आपसे कोई चीज़ चाह रहे हैं, और बहुत ज़्यादा लिटरली उनकी एक बेगिंग वाली एनर्जीज हो सकती हैं जहाँ पे देखिए बहुत अगेन मैं कहूँगी आपको कन्विंस कर रहे हैं, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को भी इतनी इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे हैं। डीपर लेवल के लिए यहाँ पे द प्रेजेंट मोमेंट का कार्ड कहता है कि जो भी चीज़ें पीछे हुई उनको भी भूलना चाह रहे हैं और कहीं फ्यूचर पे भी नहीं फोकस करना चाह रहे हैं, प्रेजेंट मोमेंट को इम्पोर्टेंस या फिर अहमियत देना चाह रहे हैं, कहीं चीज़ों के डीप में जाना चाह रहे हैं, कहीं स्लोली स्लोली वो भी आगे बढ़ना चाह रहे हैं। एंड देखिए यहाँ पे ऑब्सेशन एंड ग्रीड का कार्ड कहता है कि बहुत उनके मन में आपके लिए एक ऑब्सेसिव सी एनर्जीज़ हैं, जितना भी उनको आपका साथ मिलता है उनके लिए कहीं कम होता है। देखिए नटशेल में बहुत आपका साथ चाहते हुए दिख रहे हैं, बहुत एक कंपेनियनशिप चाहते हुए दिख रहे हैं, बहुत पॉजिटिव भी आपके लिए होते हुए दिख रहे हैं और इसी वजह से कहीं डीपर लेवल पे परेशान भी होते हुए दिख रहे हैं। क्योंकि देखिए जब हम एक ऑब्सेसिव और पॉजिटिव एनर्जीज़ में होते हैं तब हम खुश नहीं रह पाते हैं। और देखिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि वो भी कहीं एक मूवमेंट, एक शिफ्ट चाह रहे हैं, कहीं आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन नहीं बढ़ पा रहे हैं और स्टक एनर्जीज कहीं महसूस कर रहे हैं या फिर किसी चीज़ को लेकर बहुत अगेन मैं कहूँगी स्टक वो रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए आप दोनों के लिए ही कार्ड्स कह रहे हैं कि आप लोग शायद हो सकता है ट्रैवल करना चाह रहे हैं और ट्रैवल प्लान्स भी डिले हो रहे हैं या पोस्टपोन हो रहे हैं। हो सकता है ये ट्रैवल वाली चीज़ सब जेमिनीज और उनके Partner के लिए नहीं एप्लीकेबल हैं, कुछ के लिए हैं, लेकिन देखिए ओवरऑल के लिए दोनों ही यू नो शिफ्ट या मूवमेंट चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं और कहीं इसी वजह से कहीं मई एंड में आप दोनों ही अपने अपने लेवल पे स्टक महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं जेमिनीज की मे मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मे मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं two of cups and the dark night of the soul. तो देखिए टू ऑफ कप्स का कार्ड कहीं मैरिज की बात करता है, एंगेजमेंट की बात करता है, कंपेनियनशिप की बात करता है, टुगेदरनेस की बात करता है, बहुत एक प्यार मोहब्बत की बात करता है, डेट पे जाने की बात करता है और कहीं बहुत एक क्वालिटी टाइम भी साथ में बिताने की बात करता है। तो हो सकता है देखिए सरफेस लेवल पे ये सारी चीज़ें हो रही हैं। इनफैक्ट थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, तो सबके लिए इनमें से ही कोई चीज़ हो रही है। लेकिन डीपर लेवल के लिए the dark night of the soul का कार्ड कहता है कि कहीं कुछ इश्यूज, कुछ मसले भी रह रहे हैं, कहीं वो एंथुजियाज्म ख़त्म हो रहा है या फिर देखिए वो क्लैरिटी नहीं आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को इस Relationship से रिलेटेड आ रही है। फियर्स हैं, इनसिक्योरिटीज़ हैं, कहीं देखिए नटशेल में एक परेशानी, एक उलझन, एक बड़ी ही डिस्कम्फर्टिंग सी फीलिंग या एनर्जीज डीपर लेवल पे रह रही हैं। और देखिए शायद इसीलिए डेविल का कार्ड एक स्ट्रेस टेंशन की बात करता है जो कि मई एंड में इस Relationship में हो रहा है। और देखिए डेविल भी कहीं फिजिकल इंटीमेसी, फिजिकल कनेक्ट की बात करता है, ऑब्सेसिवनेस की बात करता है, कहीं बहुत ही पॉजिटिव एनर्जीज की भी बात करता है। और कुछ ऐसा ही मिड मई में इस Relationship में रह रहा है। और देखिए आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन आपके Partner की तरफ से ज़्यादा दिख रही हैं, क्योंकि आपके Partner के लिए यहाँ पे ऑब्सेशन एंड ग्रीड का कार्ड है, सेक्स का भी कार्ड है और ये दोनों ही एनर्जीज कहीं डेविल का कार्ड भी रिप्रेजेंट करता है। तो देखिए हालांकि मैंने आपको अभी कहा सेक्स हमेशा ही फिजिकल इंटीमेसी नहीं रिप्रेजेंट करता है, लेकिन आपके Partner की तरफ से एक फिजिकल अट्रैक्शन कहीं मई मंथ में रहता हुआ दिख रहा है। मैं ये नहीं कहूँगी कि आपके Partner एक सिर्फ और सिर्फ फिजिकल कनेक्ट ही आपके साथ महसूस करते हैं, लेकिन मई मंथ में कहीं you know ऐसी सी एनर्जीज उनकी ज़्यादा दिख रही हैं और कहीं बहुत एक ऑब्सेसिव, बहुत एक पॉजिटिव एनर्जीज भी फिर से मैं कहूँगी रह रही हैं और एक स्ट्रेस टेंशन भी कहीं रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए यहाँ पे क्रूसिबल का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इस Relationship को कंटेन करना चाह रहे हैं। और आप लोगों को ऐसे लग रहा है कि साथ होते हुए भी एक दूरी है। देखिए इस कार्ड में दो बर्ड्स हैं, एक पिंजरे के अंदर है, एक बाहर है। और देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड हमें बता रहा है कि साथ होते हुए अगेन एक दूरी है, जहाँ पे एक जन कहीं कोई रिस्ट्रिक्शंस में है, लिमिटेशंस में है। ये लिमिटेशंस, ये रिस्ट्रिक्शंस सबके लिए डिफ़र कर सकती हैं। कुछ के लिए नेगेटिव थॉट प्रोसेस हो सकता है, नेगेटिव बिलीफ सिस्टम हो सकता है, एक्सटर्नली सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस की तरफ से हो सकता है, कहीं यू नो फैमिली की तरफ से हो सकता है, सोसाइटी की तरफ से हो सकता है। तो फिर से देखिए कुछ लिमिटेशंस, कुछ रिस्ट्रिक्शंस आप दोनों के बीच में एक बैरियर, एक दीवार सी क्रिएट कर रही हैं, जहाँ पे साथ होते हुए भी वो एक टुगेदरनेस, वो एक कंपेनियनशिप आप लोग नहीं महसूस कर पा रहे हैं। और शायद इसीलिए देखिए एक स्ट्रेस, एक टेंशन भी है। और देखिए कहीं five of wands and family के कार्ड्स भी यही कहते हैं कि आप लोगों के बीच में या तो आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं, या फिर व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, या फिर देखिए एक्सटर्नली सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस की वजह से कुछ मसले, कुछ इश्यूज हैं। क्योंकि फाइव ऑफ वॉन्ड्स के नीचे फैमिली का कार्ड है, तो देखिए फैमिली की इन्वॉल्वमेंट, फैमिली की इंटरफेरेंस की वजह से भी इश्यूज रह सकते हैं, या फिर आप दोनों ही फैमिली स्टार्ट करना चाह रहे हैं, यानी कि मैरिज करना चाह रहे हैं, एंगेजमेंट चाह रहे हैं, लिव इन चाह रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड देखिए इश्यूज और मसले रह रहे हैं। और हो सकता है कि अगेन देखिए टुगेदरनेस हो रही है, या फिर मैं कहूँगी मैरिज, एंगेजमेंट, लिव इन या कंपेनियनशिप रह रही है, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे कार्ड्स कह रहे हैं, फिर से मैं कहूँगी साथ होते हुए भी एक दूरी है, स्ट्रेस है, टेंशन है और कहीं कुछ मसले रह रहे हैं। फैमिली एक रीज़न हो सकता है और कहीं पॉजिटिवनेस या फिर यू नो एक ऑब्सेसिव एनर्जीज भी एक इशू रह सकता है। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए मई 2022 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।